तो चली शुरू करते हैं आज हम आपको बताएंगे यदि हम Chrome Browser पर कोई website या data को सर्च करते हैं तो वो website और data Chrome Browser के history में save हो जाता है तो हम उस history को कैसे manage करें? manage means उस history को कैसे edit करें, delete करें या उस browsing data जितना भी हम browse करते हैं data को उसे कैसे हम clear करें? तो उसे clear करने के लिए सबसे पहले हम उपर जो three dots दे रखें हैं इस पर click करेंगे, click करने के बाद यहां कहीं पर history लख रहा होगा, history पर click करेंगे, यहां history यह रहा है और history को हम control plus H, इसके साथ भी हम open कर सकते हैं, praise करके, तो इस पर click करेंगे, click करने के बाद देखिए जितनी website website को हमने Chrome browser पर search किया है, तो यह सब data cookie के रूप में save हो चुका है, तो इन website पर यहां से visit भी हो सकते हैं, जैसे उपर सबसे उपर website दे रखेंगे, इस पर click करेंगे, और इस website पर visit हो जाएंगे, और देखिए successfully इस website पर visit हो चुके हैं, उसके अलावा हम इन जो जितना भी website का data है, इसे हम delete भी कर सकते हैं, history को, यह select करेंगे, जैसे और एकाद और select कर लेते हैं, यह हमने YouTube related history को select किया, और उपर delete, इस पर click करेंगे, और remove, इस पर जाएंगे, तो देखिए, यह successfully remove हो चुका है, और single action भी ले सकते हैं, अलग-अलग history के, अलग-अलग website की history का, तो यहां इसे भी remove कर सकते हैं हम इने, उसके अलावा इने देखते हैं, नीचे तक पहुंस थी history है, सभी को delete कर सकते हैं, कुछ यहां से और action ले सकते है, tabs from other device, अगर इस पर click करते हैं, तो कुछ करने को है नहीं, इसमें, clear browsing data इस पर जाएंगे अब, तो यहां से हम जितना भी आज त करके clear कर सकते हैं, और advanced level पर भी इने clear किया जा सकता है, जैसे site setting रही, hosted app data रहा है, तो सभी को clear data पर click करके, वो all data जितना भी है, सब clear हो जाएगा, तो हम इस परकार history को manage करते हैं, advanced level पर,